जब यहां के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी मुझको मिली तो तो मेरी इच्छा हुई कि आकर के पूद देखें और आकर के देखा कि इतना बढ़िया जगह है इसको खूब अच्छे ढंग से हम लोग इसको टूरिजम को बढ़ावा देने के लिए इस काम को करेंगे इक बहुत सारी बात हैं उसमें जो कही गई तो बहुत सारा फरिवर्तन हुआ है आज भी हमने बात किया है तो बीच में तो दो साल सबार दो साल चलता रहा है ये कोरोना के चलते जो कहीं कोई एक्टिविटी नहीं थी लेकिन इधर फिर मेरे मन में ये बात आई एक रोज की भ अच्छा हो गई है देखिएगा एक समय आएगा सब कुछ होगा तो ऐसे तो लोग आते ही है काफी ज्यादा लोग बढ़ेंगे और बहुत अच्छी जगह है यह एक खास जगह पर है अब आप सोच लिजे कि इस समय आज कितना तारीक है आप सोच लिजे इस समय अब तो अब इसके बाद पूरा गर्मी का दिन है अब बरसाथ तो कुछ दिन के बाद आने वाला है लेकिन देख लिए कि अभी भी इसमें जिस प्रकार से देख रहे हैं कि सब कुछ ये इस पूरे इलाकों में भी जो इस तरह से जो दिखाई पड़ता है जल का तो इसको देख लिएग कुछ सब्थीक ढंग से चारो तरफ लोगों के रुखने के लिए भी और बैठने के लिए भी और सब जगह देख लेंगे तो कुछ को एक खाना चाहे तब भी और हमने ये कह दिया है कि सब जो बच्चे-बच्चियों को तो हर जगह घूंगने का करवाते हैं ज्याम दोज सब बात हुई है वो सब बात हुई है ताकि लोगों को आने में सुविधा हो कहीं से भी जो लोग आएंगे जो इसको एकोट्यूरिजम को बढ़ावा देने पहले से बात हुई है कि लोग आ करके उनकी गारी रुखेगी और उसके बाद फिर जो नजदीक में जितना है इन सब चारों तरफ घूमेंगे जिसे हमी कैसे पैदल घूमें इसी तरह से लोग भी और थोड़ा और नीचे तक गारी रहेगी बाकी सब लोग घूमेंगे तो भूत आनंद आएगा